ExamLines में आपका स्वागत है। निम्नलिखित सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले samanya gyan के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। एक, सभी कक्षा class-6 से 12 के लिए। दो, एसएससी के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। तीन, upsc के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। चार, रेलवे के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। पाँच, राज्य और केंद्र सरकार के अंतर्गत सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए samanya gyan के इन प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और इसे याद रखने की कोशिश करें। प्रश्न तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? ए नगरपालिका, बी पंचायती राज, सी दल बदल कानून, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर बी पंचायती राज। प्रश्न, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? ए चंद्रगुप्त प्रथम, B Chandragupta Maurya, C Harshvardhan, D Samudragupta. उत्तर डी समुद्रगुप्त। प्रश्न, पंचायती राज्य व्यवस्था में सदस्यों के निर्वाचन हेतु न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित है। ए 18 वर्ष, बी 19 वर्ष, सी 20 वर्ष, डी 21 वर्ष। उत्तर डी 21 वर्ष। प्रश्न, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? ए राष्ट्रपति, बी सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सी मुख्यमंत्री, डी राज्यपाल। उत्तर डी राज्यपाल। प्रश्न, चौहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? ए पंचायती राज, बी दल बदल, सी मूल अधिकार, डी नगरपालिका। उत्तर डी नगरपालिका। प्रश्न, आयुर्वेद के वैद्य चिकित्सा का भगवान किसे मानते हैं? A Sushruta, B Charak, C Dhanvantari, D Chyavan. उत्तर सी धन्वंतरी। प्रश्न, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? ए राज्यपाल को, बी मुख्यमंत्री को, सी प्रधानमंत्री को, डी राष्ट्रपति को। उत्तर डी राष्ट्रपति को। प्रश्न, नगरीय स्वशासन की संरचना में शामिल है? ए नगर पंचायत, बी दल बदल, सी मूल अधिकार, डी नगरपालिका। उत्तर डी नगरपालिका। प्रश्न, कर्क रेखा पर भारत का कौन सा शहर अवस्थित है? A Ranchi, B Kolkata, C Patna, D Delhi.
उत्तर ए रांची। प्रश्न, कवि कालिदास किसके राजकवि थे? A Samudragupta, B Chandragupta, C Kumaragupta, D Chandragupta Maurya. उत्तर बी चंद्रगुप्त। प्रश्न, भारत में डाक सूचकांक के में कुल कितनी संख्याएं होती है? ए चार, बी छह, सी सात, डी आठ। उत्तर बी छह। प्रश्न, चीनी यात्री फाहियान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? A Chandragupta Maurya, B Kumaragupta, C Chandragupta, D Samudragupta. उत्तर सी चंद्रगुप्त। प्रश्न, संपूर्ण विश्व में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन कौन सा है? ए फैक्स, बी कुरियर सेवा, C snail mail, D email. उत्तर डी ईमेल। प्रश्न, वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? एक बाईस जून उन्नीस सौ छियालीस, बी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, सी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। उत्तर डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। प्रश्न, धन विधेयक किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? ए राज्यसभा, बी लोकसभा, सी दोनों में से किसी भी सदन में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर बी लोकसभा। प्रश्न, ध्वज गीत की रचना किसने की थी? A Shyamlal Gupt, B Ramdhari Singh Dinkar, C Maithili Sharan Gupt, D Makhanlal Chaturvedi. उत्तर ए श्यामलाल गुप्त। प्रश्न, राज्य सरकार की वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? ए राष्ट्रपति, बी राज्यपाल, सी मुख्यमंत्री, डी विधानसभा अध्यक्ष। उत्तर सी मुख्यमंत्री। प्रश्न, भारत में अपनाई जाने वाली पंचायती राज व्यवस्था की संरचना है? ए एक स्तरीय, बी त्रिस्तरीय, सी द्विस्तरीय, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर बी त्रिस्तरीय। प्रश्न, आर्यभट्ट और वराहमिहिर के सुविख्यात नाम किसके युग के साथ संबंधित हैं? ए कुषाण वंश, बी गुप्त वंश, सी पाल वंश, डी मौर्य वंश।
उत्तर बी गुप्त वंश। प्रश्न, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की? ए इंद्र द्वितीय, बी दंतिदुर्ग, सी कृष्ण प्रथम, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर बी दंतिदुर्ग। प्रश्न, इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कीर्ण हैं? A Chandragupta Maurya, B Skandagupta, C Vikramaditya, D Samudragupta. उत्तर डी समुद्रगुप्त। प्रश्न, भारत में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था किस राज्य में लागू हुई? A Madhya Pradesh, B Rajasthan, C Gujarat, D Paschim Bengal. उत्तर बी राजस्थान। प्रश्न, निम्न में से किस संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय है? A Delhi, B Andaman Nicobar, C Lakshadweep, D Chandigarh. उत्तर ए दिल्ली। प्रश्न, भारतीय संसदीय व्यवस्था में संसद के कितने सत्र होते हैं? ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। उत्तर सी तीन।